तो मेरे प्यारे बच्चे और मेरे फ्री फार्स लबर यहाँ पे मैं बहुत वड़ी खुस ख़बरी लेका चुका हूँ 100% आपका यहाँ पे कल के पेपर का रियल पेपर आपका 100% आपका पेपर बारल हो चुका है यहां पर देखे आपको set A का मैंने पूरा आपको अंसर आपको बता दिया हूँ यहां पर आपका set V आपका देखे 096541 आपका B का आपको यहां पर set B बारा लुचुका है यकीन मानो अगर यह paper आपको पेपर वेक करके जाओगे गड़ित के paper में करचन नवी के बारसिक परिचा में तो आपको यहां पर टॉपर्स बनकर निकलोगे और अभी तो रुको क्लाइमाक्स अभी बाकी है आपको set करना है और मात्र आपको यहां पर set 2 दो ही set आपको तयार कर जाना है paper आपका 6 set में कल आपको देखने को मिलेगे तो चलिए फटा फट यहां पर देख सकते हो पूरा paper मेरे पास set भी आ चुका है सबसे पहले आपको जीत क्लासिज इंडिया पर यहां पर आपको मिलेगा पहला page इसके बाद आपको यहां पर देख सकते हो आपको यहां पर दूसरा page आपको मिल जाएगा ठीक है और दूसरे page के बाद आपको यहां पर तीसरे page के बाद आपको यहां पर चौथा और यहां जो भी चातर पहली बाराए है तो दिल से वीडियो को लाइक कर दो, ये वीडियो कल आपको टॉपर्स बनाकर छोड़ेगा तो आपको वीडियो लाज तक देखना है और एक-एक कॉस्चन यहाँ पर आपको रट कर जाना है आपको मैं सेट सी का बता दिये था पिछले वीडियो में ठीक है सव परसेंट रियल आपका टॉपर बनोगे तो यहाँ पे आपने इसका अंसर पूरा देख लिया है अब वाली आती है आपका सेट वी के पेपर का चलिए फटा फट यहाँ पे आपको देखे हिंदी और आपक पे आपको मिलेगा पहला कोश्चन यहाँ पे देखे क्या है सही बिकल्ब आपको चुन कर लिखना है तो चलिए छे आंको कोश्चन है पहला कोश्चन इसमें देखते है तो पहला कोश्चन आपको यहाँ पे दिये गए चातरो देखो ध्यान से देखना एक एक कोश्चन क् दर्जन केले का मूल 60 रुपए है तो 6 केलो का मूल क्या होगा देखिए एक दर्जन मतलब आपकी यहाँ पे एक दर्जन में आपके 12 केले होते तो 12 केलो का आपका यहाँ पे कितना है 60 रुपए है अब बात कर रहा है एक केलो कैसे नहीं का लोगे पहले आप क्या करोगे आप आपको सिंपल तरीके से कुछ नहीं करना है आपको मैं इसमें समझाद रहूं कैसे आपको यहाँ पे इसका अंसर आपको करना है देखिए तो आपको इसके लिए यहाँ पे आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको साथ मतलब आपको साथ में भाग देना है वारा का ठीक है तो 12 पंचे आपका साथ, एक केले का मूर आपका 5 रुपए, अब बात कर रहा है कितने 6, तो 6 केले का 1 केले का 5 और 6 केले का हो जागा 6 पंचे आपका 30 रुपए, तो simple तरीके से answer आपको यहापे 30 रुपए करना है, इसके बाद देखिए, आपको इसमें 30 question, आकड़े 9, 1, 7, 3 पाच का माध्धक क्या होगा, तो माध्धक बहुत सिंपल है, क्या करो, आपको माध्धक जब भी आप लगाओ, तो आपको सिंपल तरीके से आपको इन में देखे, पहले इसको जमाना होता है, कैसे आपको यहाँ पे बढ़ते क्रम में, ठीके, तो सबसे पहले क्या आएगा, आपका यहाँ पे इसमें 1 आएगा ठीक है और 1 के बाद के आएगा 3 आएगा 3 के बाद 5 और 5 के बाद आपका 7 और 7 के आपका यहाँ पे 9 आप पूछ रहा है आपको इसको जोड़ दो क्या करना है आपको यहाँ पे आपको जोड़ देना है जोड़ने के बाद ही आपको अंसर निकल कराएगा मध्यक मतलब होता है इसका मीड़ पॉइंट तो देखिए यहापे देखिए एक तीन चार चार पाच नो और सूला और तो आपको यहाप चाहो तो यहाप बर्दे करम में लिखो इसके बाद भीच बाला पॉइंट लोगे आपका अंसर माध्यक निकल ज जोड़िए एक, दो, तीन, चार जितने संख्या उसका भाग दीजिए तो आपका यहां पे पाच अंसर निकल करा जाएगा इसके बाद कोश्चन आता है आपका यहां पे निश्ट देखिए क्या गोले का आपका आयतन का सूत्र तो प्यारे छात्रों दिल से वीडियो लाइक कर दो और यहां पे देखिए आपको गोले का आयतन की बात कर रहा है यहां पे होगा 4 q 3 pi r k Lt आपको यहां पे यहां पे यहां पे इसके इसके बास question आपका यहां पर देखे बेद दो कोड जिनका योग 180 डिग्री हो उसे क्या कहते हैं तो simple सा देखे जिनका यहां पर आपका यहां पर 180 होता है उसको कहते हैं आपको यहां पर simple तरीकी से इसका आपका अंसर यहां पर देखे क्या हो जाएं आपका यहां पर आंसर सम पूरा कोड करना चाहिए जिसका यहां पर 180 होता है उसे कहते हैं आपका यहां पर सम पूरा कोड आपको यहां पर देखे प्रिंटिंग में आपका mistake है आपको पूरा अंसर इसके मिल जाएंगे पर यहाँ पर हम रिक्तसान के question देखते हैं और आपके सारे question के answer हम यहाँ पर आपको बताएंगे तो 7 नमर का आपको question रिटाट होता है देखिए किसी घटना के घटित होने की प्राइकता का अधिकता मान क्या होता है तो simple तरीक से answer आपको यहाँ पर आपको एक करना है क्या क पर आपका थिल्फ हे जाता यहाँ पर देखिए क्या question दिया है ब्रत की सबसे बड़ी जीबा ब्रत का क्या कहलाता है तो आपको इसमें answer आपको यहाँ पर करना होगा आपको यहाँ पर अंसर बैस करना पड़ेगा इसके बाद question के आयत का प्रतिक कोड एक क्या होता है, तो आयत का प्रतिक कोड एक होता है, यहां पे क्या होता है, आपको अंसर करना पड़ेगा, यहां पे अंसर प्रतिक कोड करना है, यहां यह मिल गया, और इसके बाद यहां पे, स्वरी, आपको यहां प्रतिक कोड की बाद करना है, यहां होता है उसे कहते हैं तो यहां पर ऐसी कहलागा एक्स wnatsi से ज्यादा हो और यहां पें 30 निकल यापस कर लेना पर ऐसके बात Shattva Question विंदू Windows ये आपको सॉझानुद' एक्स को कहती monstrous है उसे कोटी कोटी इसके बाद आपको यहां पे कोशन यहां पर फ्रोंट कष्चिक बाइगा जब नवकाबद देंगे तू एक्स-कतलु से बाइ DM घंड़ान है आपको 306 , 9 मिद्वान । आपको किस में आपको करेंगे तू 306 में जब यहां पर आपका 9 का भाग देंगे तो simple तरीके से आपका अंसर यहां पर minus आपका 34 निकल कर आएगा आपको यहां पर आगे है ठीक है लेकिन मैं आपको answer ता रहा हूँ जो आपको यहां पर सीधा सीधा आपका answer होने बाला है तो पहले बाले का आपको answer यहां पर करना है मैं आपको यहां पर दिखा ज़ता हूँ answer करके पहले बाले का इसका answer आपको यहां पर simple तरीके से आपको answer करना है आपको सारे question का answer में बता रहा हूँ आपको यही वाला देखे दोनों को जोड़ेंगे तो आपको यहाँ पे आपका यह माइनस है तो आपको यहाँ पे 1 आ जाएगा इसके बाद यहाँ पे देखो आपको जो आपका नेस्ट दिया है आपको इसमें क्या दिया गया है आपको इसमें दियागे है यहापे 4 पटे 5 तो 4 पटे 5 को जैसे आप यहापे भाग दोगे 14 में तो 0.0 आपका here 8 अंसर निकल कर आएगा क्या हैगा? तीसर आपको यहापे निकल कर आएगा आपका here 0.8 इसके बाद यहाँ पर चौथा, 0.5 में आपका 10 का भाग देंगे, तो simple तरीके से आपका यहाँ पर चौथे का अंसर आपका 0.05 आपका अंसर निकल करायागा, आपका यहाँ पर इसका होगा, इसकी बाद आगे point देखे, आपको यहाँ पर दिया गया है, आपको यह वाला, तो simple सा आपको minus 3.7, ठीके, कौन सवाल आपका आएगा, आपको जो इधर दिया गया है, ठीके, यह आपका दिया गया है, इसकी बाद आपको 0.04 बटे 10, आपको यहाँ पर जब इसे करेंगे, तो आपको simple दिक्स आंसर, आपको 6 का 0.00 आपका फूर, यह आपका अंसर होगे, आपके सीधे आपको 3.7 minus में, और 0.04 पर दस से भाग देंगे, तो 0.004 आपका अंसर हो जाएगा, तो इसके बाद देखो, आपको कोशन आता है, आपको एक सब दिया, आपको एक बाक में चोथा उत्तर, आपको यहाँ पर साथ नंबर का आपको कोशन है, यहाँ पर साथ नंबर का आप को पिछली वीडियो में दे दिया है, तो इसका अंसर और आप यह सेट, दोनों सेट आप करके जाओगे, फायर करके आओगे, एक एक कोशन रट लेना, यहीं से टॉपर बनके निकलोगे, चलिए, इसमें आपका पहरा कोशन दिया है, प्रैक्ता की परिभास आपको क्या हो होता है, रेकिक बहुपत की आपका घात क्या होता है, एक रेजियो कोड की आपका माप, और यहाँ पे माइनस फाइप और शिक्स किस चतुतांस में इस्तित है, तो इसका अंसर आपको यहाँ पे बेतरीन राइटिंग से देखिए, पहला प्रैक्ता की आपका परिभास चतुरिबुज होता है, जो तल के एक इस्तिर बिंदु पर आपका समान दूरी पर हो, ठीक ल्हुएख देखना एक एक कोश्चन आपको मैं दिखाता हूँ यहां पर मतलब क्या होता है यदि आपका ये समानतर आपका इसमें तीनों भूजा बराबर हैं तो इसका भी 60 हंस होगा यहां पी 60 हंस और इसका भी 60 हंस मतलब 7, 60 हंस आपका तूटल, आपका 150 A, आपको यहीं होगा ठीक है इसके बाद देखिए आपको यहाप एक रिजी कोड की आपका माप क्या होगा तो रिजी कोड मतलब आपका एक सीधा लाइन तो सीधा लाइन देखिए आपको यहाप एक सोसी डिगरी को होता है इसे ही कहते हैं आपको यहाप रिजी कोड या फिर आपका सेलल र तो आपका जो माइनस होता है, आपका ये माइनस और प्लस वाला किस चतुर थांस में आपका अंसर होता है, तो मैं आपको यहापे दिखाते हैं, कैसे आपको करना है, तो देखो, आपको मैंने सेट आपका A में यहापे यह बाला कोशन आपका आया था, दस में में ठीक है, त इसके बाद English, आपको यहाँ पर आता है सत्व और असत्के कोशइन, तो ध्यान से देखना 6 नंबर का कोश्चिन आपको यहाँ पर दिया गहे है, आपको पहले कोश्च्चन परतेक प्रतेक संख्या, एक पून संख्या होती है, तो आपको इसमें सिंपल तरीकी से अपको मैं ह का गिंति के नमबर उक दो तीन चार ड़ेस ड़ेस आपका अनंद थक तो यह कोश्चन आपको इसलय क्यों होते है एक फूर्ध संख्या तो भिल्कुल देखो अपके यहापरल है मतलब आपके पूरे पूरी संख्या होते हैं यह आपके लुसर में होते हैं, मतलब आपको ये सत्य हो जाए, क्या होगा आपको आपको सत्य करना है, इसके बाद कोश्चन देखो, आपको तीन घात वाले बहुपत को दुई घाती बहुपत कहते हैं, तो तीन घात वाले बहुपत को दुई घाती नहीं कहते हैं, त्री घाती कहते हैं, एक घ एक पटे दो आधार घुठाई उचाई होता है तो बिल्कुल होता है आपको सत्य करना है इसके बाद देखिये आधार और संगती प्रुहस्च्ण वह होता है तो अग़ाई का नुए प्रुट्र फुलieso अरव breशा वा ways पर्मान होता है जो उसे ठीक दो भागों में भ्यक्त कर देता है तो आपको यहां भी अंसर आपको सत्य करना है चलिए इसके बाद बेरेखाई जो एक ही रेखा के समांतर होती है परस पर समांतर होती है तो आपको यह भी आपके करना है आपको यहां पर सत्य आपको कर देना ह है तोум को यहां पर मैं आपको इस यह वाले हैं तो देखिए अपको यह लिए लिए हो और जै कुछ थाटक तो इसका आनसर पको बहुत इच्छी तरीकी से यहां से स्टाट करना है और यहां तक इसको लिख देना है ठीक है अंसर दीगे आपको चलिए इसके बाद question इसके अत्वका एक और दो के बीज पाँच आपको परमेश संख्या को गयात करना है तो यदि आप यहाँ पे यहाँ पे यहाँ देखेंगे आपका person bank तो आपको इसमें देखें तेरवा question आपको एक और फाई प्रस अंडरूट तूग आपको यहाँ स्कॉर्ण करना है तो आपको यह question आपको यहाँ चातरो यहाँ पर प्रस नंबर साथ का आपका अधवक question आपको यही question आपको करना है ठीक है तो फटा फट यह कोश्चन कर लो आपको यहां पर मिल गया अब यहां पर आपको देखिए कोश्चन बना आपको यहां पर आठवा से आपको यहां पर आठवा कोश्चन है इसके बाद आपके यहां पर देखिए फूरे कोश्चन आपको यहां पर ग्यारवा से आपक लगातार देता रहूँगा तो इसलिए आपको यहां पे क्या करना है आपको जल्दी से यहां पे पीडियो को लाइक कर देना है चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है बेल आइकेन यहां पे आपको दबा देना है जिसे आपको तुरंद आपको जो वीडियो आपको आए